कुछ खरीदना चाहते हैं, क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store? तो देर किस बात की? अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से पड़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़त के हैं हमारा देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्भार करना है हम अपनी इसे वागति विद्या यानी ओलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे है skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार कॉंग्रिस कारकरताओं के सांत बैठक का आयोजन नवनिर्वाचित अध्यक्ष का किया गया स्वागत नगर निकाय चुनाओं की हुई गोष्टना सबसद पृतियाश्चियों ने की जन संपर्क राजे सात्याकान दोश्यों के खिलाफ कारवाई की मांग भगवती सिनमा हॉल में आयोजी थुई बैठक एसेसपी कमांडेंट ने जवानों को किया जागरू किया तयात नेमों के पालन के इलाई शपन अवद एक्सप्रस ट्रेन की चपेट में आने से ब्रिद्ध की मौत फुलिस ब्रिद्ध के शफ का करा रही शिनात नमस्कार मैं हुमयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टिवी वक्त हो गया है बिहार की बड़ी खबरों का खबर बेतिया से है जहां कॉंग्रेस कमेटी बगहा नगर में कॉंग्रेस कार करताओं के साथ बैठक का आयोजन किया गया और इस दोरान बैठक में नव निर्वाचित अध्यक्ष और मधूबनी अध्यक्ष का स्वागत किया गया बैठक में मुखह थिती के रूप में उपसे तो बगहा बिधान सभा के पूर्व कॉंग्रेस पृतियाशी का मूल फूल माला पहना कर जोरदार स्वागत किया गया नगर निकाय चुनाओं की घोषना के साथ ही सबसद पृतियाशी जनता के बीच जाकर जनसंपर कर रहे हैं जनसंपर के दौरान उपसभापती उम्मीदवार पूनम दिवेदी ने कहा कि अगर जनता ने उन्हें मौका दिया तो सरकार की सभी उजनाओं का लाब इस्थानी निवासियों को दिया जाएगा उन्होंने कहा कि किसी किसान भेदभाव नहीं किया जाएगा लाब को शोसित करने वालों पर अंकुस लगाया जाएगा विधायक रश्मी वर्मा ने राजेस हत्याकांट में दोश्यों के खिलाफ करवाई ना होने पर भगवती सिनमा हौल में गड़मान वेक्टियों के साथ बैठक की विधायक ने कहा कि प्रोपर्टी डीलर और सभापती उम्मीदवार राजेस सिर्वास्तव की शर्याम बदमासों ने हत्या कर दी लेकिन अभी तक हत्यारों को पकड़ने में पुलिस नाकाम है उन्होंने कहा कि पुलिस प्रडाली को बदलने की मांग है और शेत्र में बढ़ रहे अपराध अपराधियों को चेतावनी दी कहा कि अपराधी या तो शेत्र छोड़ दे या फिर समरपड का सामाज की मुखधारा से जुड़े विधायक ने कहा कि राजे सात्याकांट के दोसियों पर कारवाई नहीं करती है तो उग्र आंदोलन की चेतावनी दी बैठक के दौरान वड़िस्त भाजपा नेता रामेश्वर सराफ दीपू रजक दीपू वर्मा समेत अनगर्मान मजूद रहे मैं सभी अपराधियों को जो नरकडिया गंग छेतर में जो पराज दिखाया जो पराजी दिखाया है मैं अल्टिमेटम देती हूँ कि मेरे छेतर को छोड़ कर भाग जाएं नहीं तो सरंडर करें और आके मुके धारा से जुड़ें SSB कीसवी वहनी के कमांडेंट प्रकाश की अधक्षता में बगहा कारियाले पर्शन में सड़क सुरक्षा जागरुकता कारिकरम और सैमिनार का आयोजन हुआ कमांडेंट ने सभी अधिकारियों अधिनस्त अधिकारी और जवानों को सड़क सुरक्षा की शपत दिलाई कमांडेंट निरिक्षक प्रदीप कुमार जवान समेट अनधिकारी मवजूद रहे खबर पसिम चंपारण बेतिया से है जहां महोदी पूर पंचायत के पास अवद एक्सप्रेस ट्रेन की चपेट में आने से एक ब्रिधि की मौत हो गई है रहगीरों की सूसना पर पहुची मजौलिया पुलिस ने शप को कबजे मिले कर पोस्माटम के लिए भेजा थाना अध्यक्ष अभैकुमार ने बताया कि शप का शिनाक्त कराया जा रहा है जल्दी जाच परताल कर मिर्तक के परजनों को शप सौपा जाएगा खबर मधुबनी से है जहां तसकर नेपाल से मवेशी तसकर कर ले जा रहे थे जिसके बाद मुख्विर की सहायता से पुलिस ने दोस्त तसकरों को मवेशी समेद गिरफतार कर जेल भेजा और आरोपियों के खिलाफ कारवाई शुरू की हम बराते से आ रहे थे हैं करीब चार बजे सुबह में करीब एक देर सो गाई कमला पूला पर जा रहा था है वहाँ हमको देखा इन लोग पुलिस समझ करके हमसे भागने लगा हम उसका पिछे की हैं तो लोग मतलब जा करके मतलब बार में देखा तो बोला है कि न मंदना कि अदर बाय एवालो इसको मालो और इसके बाद ही लोग जो चुट के भाग गया हमको माला पिठा अनि आ पुलात अफार है हम लोग पुलास ले जा तो आंगा रहा हाँ अच्छा को लिए भी वाली को बेशता है अच्छा हम आसपों पहुचा ज़िए अच्छा एटिया पुलिस की सयुक्त करवाई में एक महिला और दो पुरुस्त तसकर गिरफतार किये गए एस्पी डॉक्टर कुमार आशीस ने बताया कि नेपाल सीमावर्ती इलाका है जिसके कारण मादक पदार्थों की तसकरी की जाती है एस्पी ने कहा कि तसकरों के पास से करीब 18 किलोग्राम चरस जब्त की गई है जिसकी कीमत अंतराश्टी बाजार में करोडों रुपए हैं उन्होंने बताया कि तसकर चरस को नेपाल से लेकर आए थे जिसे बस के माध्यम से डिल्ली डिलेवरी करने जा रहे थे तसकरों से प अंदर में कल सुचना मिली थी की नेपाल के रास्ते एक बड़ी खेप दिल्ली तरफ जाने वाली है जो की बस में बिठा के लेके जाए इस सुचना के आधार पर च्छतवनी बस स्टेंड में गेराबंदी की गई टीम बना करके अनमंडल पुलिस पताधिकारी के जो है वहाँ पर तीन संदिक्द बैक्तियों को पकड़ा गया जिसमें दो कुरूश है और एक महिला है इनके बैक की जब तलाशी ली गई बैक दो हैं और एक जोला है जिसमें की 18 किलोग्राम चरस की बरामदगी हुई है पर इनसे पूश्ताच की गई तो इन लोगों ने जो है यह बताया कि नेपाल के रास्ति यह लोग दिल्ली में इसको ले जाने की फिराक में थे रुकते हैं चोटे से ब्रेक के लिए बने रहे है प्राइम टीवी के साथ क्या आप घर बैठे कुछ खड़ी ना चाहते हैं? क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी इस्टोर? तो देर किस बात की? अभी लॉग इन करें skbmarket.in. skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चके हैं हमारा उदेश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार करना है हम अपनी इसेवा गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे हैं skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ 83 दिगजों से जानेंगे राजनीतिक दाउपेज अफसर शाहों से मिलेगी अंदर की जानकारी तांसर से लेकर विढ़ायक तक आईयस से लेकर आईपी अर्स तक सबसे होगी बार शक्सियात शनीवार और रवीवार शाम साथ बजे सिर्फ प्राइम टीवी पर ब्रेक के बाद आपका स्वागत थे रुकरते हैं खबरों के ओर अंताराश्टी रेत कला उत्सों में बिहार की उवा सेंड आर्टिस्ट मधूरेंद्र ने अपनी कलाकृती बनाई भारत में विलूप्त हो रही होकी खिलाडियों की कमी से चिंतित बिहार के युवा रेत कलाकार मधूरेंद्र कुमार ने ओडिशा के चंद्र भागा समुद्र तट पर आयोजित कोकरण फेस्टिवल में होकी खेल के प्रती लोगों में भावना जगाने के लिए बालू पर प्राउड ओफ इंडिया टू ओडिशा होकी का संदेज दिया रेत में बनी कलाकृती लोगों के बीच आकरसड का केंद्र बनी हुई है जापान, कनाड़ा, रसिया, स्पेन, सिंगापूर और शार्क देसो के रेत कलाकार समेथ हजारों परेटिकों ने मधूरेंद्र की रेत कलाकृतियों की प्रशंसा की है आज इस अंत्राटरिये सेंगापूर प्रशंसा में, जिसे फिल का हम कहा जाता है उडिशा, उसमें हम होकी पिकलाक परेटिकों को दिखाए इरिक्षा चालक को तेज रफतार अग्याद बाइक सवार ने टक कर मार दी, हादसे में इरिक्षा चालक की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई ग्रामडों ने मुआवजे और कारवाई कोले का सड़क जाम कर प्रशं किया गटनाकी सुक्षना पर पहुची पुलिस ने लोगों को समझा बुझा कर शांत कराया और मिर्दक के शव को पोस्माटम के लिए बिहार शरीफ सदर अस्पताल भेजा इसलामपूर्थाना अध्यक्ष ने अग्यात वाहन के खिलाफ मुकदमा दर्जकर कारवाई के निर्देशी है खबर नालंदा जिला से है जहां जन अधिकार युवा परिसत के प्रदेश अध्यक्ष ने अपने काफिले के साथ एक नीजी कारिक्रम में शिर्कत की और जाप युवा नेता से अपने कारकरताओं के साथ बैट कर पार्टी से जुड़े बातों पर चर्चा की इस दोरान जाप नेता ने कुधनी उप्चुनाओं पर चुटकी लेते हुए कहा कि कुधनी बिधान सभा का उप्चुनाओं में भारती जनता पार्टी की जीत कहीं न कहीं महागटवंधन की गल्त रणनी ती और तालमेल की मुख वज़ा को दर्शाता है जो कुधनी बिधान सभा का जो आजरी यल्ट आया ये कहीं न कहीं आश्चर जनक है और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर महागटवंधन के जितने भी साथिये हैं आपस में तालमेल कमजोर रहा रणनीती सही नहीं रही और लोगों तक अपनी वात को सायथ पहुचा नहीं पाएं यह सब कई बज़ा हुएं जिसके कारण महागटवंधन की हार हुई बहुत कम अंत्रों से हार हुई है खबर नवादा से है जहां देर शाम डीडी सी दीपक कुमार मिश्रा ने सदर अस्पताल का और चक निरिक्षड किया जिसमें स्वास्त कर्मियों में हड़कम मच गया बता दे इस दोरान डीडी सी ने वाडो का निरिक्षड किया और मरीजों से अस्पताल में मिलने वाले सुबधा के बारे में पूछताज की उन्होंने कहा कि पहले से अस्पताल में काफी बहतर सुधार हुआ है और सब कुछ खामिया रह गई हैं उसे भी जल्द दूर किया जाएगा हम लोगों का प्रियास है कि जिले वासियों को बहतर स्वास्त लाभ मिलें उसके लिए हम लोगों करवाई करेंगे दूसरा चीज़ है कि जायत अक्रेशन्स को जो जीविगा देदी के माद्यम से खाना मिल रहा है सब को मिला है सिवाए एक को छोड़के उसको अभी तुरण खाना दिलवाया जा रहा है खबर सहरसा से है जहां जन अधिकार पार्टी का कोशी और पूर्णिया प्रमंडल के सक्री कारकरताओं ने एक दिवसी बैठक का आयोजन किया इस वरान अधिक्षी उद्व बोधन में भी यादव ने कहा कि 11 दिसंबर को पपू यादव के नेत्रिक में लोग सभा चुनावी बिगुल फूका जाएगा वहीं बैठक को संबोधित करते हुए आती पिछडा प्रकोष्ट के प्रदेश अध्यक्ष मनोज पासवान और महसचिव ने कहा कि हमारा लक्ष है इस बार पपू यादव जी भारी बहुमत से विजय हो और इसके लिए सभी कारकरता अभी सिवू थेस्तर पर काम करने में लगे हुए हैं तैयारी को लेकर हैं उसी सिल्सिले में जनदिकार पार्टी ने सहरसा में बैठक बुलाई हैं जो कम से कम हजार की संख्या में सहरसा से हमारे साथी लोग फुर्दा के लिए परस्थान करेंगे और वहां के बैठक में भाग लेंगे साथ ही जो नगर निकाय की जो चुनो हो रही है उसके लिए भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं जो किस तरीके से हमारे पार्टी के जो चाहने वाले हैं उसको जिताया जाए और उसको मदद दिया जा इनहीं सब विशों पर आज की बैठक मुलाई बिहार की खबरों के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात देश-दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार क्या आप घर बैठे कुछ खरीबना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store तो देर किस बात की अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से पड़ता ओन-लाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चके हैं हमारा उत्देश हिना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्भार करना है हम अपनी e-seva गतिविद्या यानी ओन-लाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्री स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं SKB Market.in, Shopping, सुकून के साथ राजनिती से जुड़ी हर एक ख़बर पर होगी हमारी नज़र ना कोई शोर शराबा, ना कोई एजिंडा जमेदारों से करते हैं, तीके सवाल जनता के मुद्दो का रखते हैं खयाल हम पक्ष और विपक्ष के बीच दिस्पक्ष खड़े हैं हम निस्पक्ष और नीडर्ता के साथ बात करते हैं हम क्योंकि प्राइम टीवी है हम